जय हिंद। आज हम लोग इस वीडियो में mainly open cast mining machinery के introduction part को देखेंगे। दोस्तों, ये जो आपका वीडियो होने वाला है वो आपका OpenCast mining machinery का बेसिक है। इसको यदि आप स्किप करते हैं तो आने वाले अगली वीडियो में आपको ओपन कास्ट के जो भी मशीन्स यूज़ होते हैं उसको समझने में आपको बहुत ही ज़्यादा कठिनाई होगी। सो इसलिए मैं आपको कहता हूँ कि आप इस वीडियो को कंप्लीट एंड तक देखें ताकि आपको बेटर वे में आने वाले वीडियो समझ में आएंगे। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। इससे पहले यदि आप चैनल पे पहली बार आए तो मैक्सियो चैनल को Subscribe करें और हाँ, किसी तरह का भी डाउट्स होता है तो डेफिनेटली आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। जैसा कि हम लोग को पता है कि OpenCast mining method वो सबसे ओल्डेस्ट मेथड है जिसके द्वारा हम लोग किसी भी मिनरल्स या फिर कोयला को एक्सट्रैक्ट करते हैं from the beneath of the earth. लेकिन आज के समय में ये जो ओपन कास्ट माइन है वो बहुत ही ज़्यादा मैकेनाइज्ड हो गए हैं, क्योंकि आज के समय में हम लोग हैवी अर्थ मूविंग मशीन को यूज़ करते हैं जिसे हम लोग शॉर्ट फॉर्म में हैम कहते हैं। दोस्तों, लास्ट 60 टू 70 इयर्स पहले ये जो ओपन कास्ट माइंस थे वहाँ पे मैनुअल वर्क चलता था। मैनुअल वर्क कहने का मतलब है कि हाथों से ही काम को चलाया जाता था। सिर्फ और सिर्फ हम लोग उस टाइम गैता से ही काट करके कोयला को निकालते थे। लेकिन आज के समय में जैसे जैसे इन्वेंशन होते गया मशीनों का, तो ओपन कास्ट माइन में भी मैकेनाइजेशन होना शुरू हो गया। और अभी के समय में ये जो मैकेनाइजेशन है वो इतना हो गया है ताकि हम लोग ओपन कास्ट माइन में आज के समय में बहुत ही ज़्यादा आउटपुट देता है। तो यह जो ट्रीमेंडस इम्प्रूवमेंट हुआ है किसी भी एक्सकेवेटिंग मशीन में, और इसी के द्वारा हम लोग आज के समय में ओपन कास्ट माइंस में आउटपुट जो है, जो रिजल्ट है, वो हम लोग ज़्यादा दे पाते हैं। नेक्स्ट हम लोग समझते हैं एक्सकेवेटर। दोस्तों, ये जो एक्सकेवेटर शब्द है वो बहुत ही ज़्यादा आपको यूज़ में आने वाले हैं आगे, तो इसको हम लोग पहले ही क्लियर कर लेते हैं। Excavator is a machine which is able to excavate the earth. दोस्तों, एक्सकेवेटर क्या है? तो एक्सकेवेटर एक मशीन होता है जो कि अर्थ के अंदर में जितने भी आपके मिनरल्स हैं उसको यह एक्सकेवेट करने का काम एक, एक एक्सकेवेटर करता है। उसे खोद करके निकालने का काम एक एक्सकेवेटर मशीन ही करता है। तो एक्सकेवेटर क्या है? Excavator is a machine which is able to excavate the earth any type of rock, coal और मिनरल्स।
जितने भी आपके एक्सकेवेटर मशीन है वो मेनली थ्री ऑपरेशन ही करते हैं। सबसे पहला है वो आपका वो डिगिंग करते हैं, गड्ढा करते हैं, फिर वो लोडिंग करते हैं और देन आपका होस्टिंग करते हैं। तो मेनली कोई भी एक्सकेवेटर मशीन वो थ्री ऑपरेशन करते हैं, डिगिंग, लोडिंग एंड होस्टिंग। इन तीनों ऑपरेशन को हम लोग पार्टिकुलरली कोवर्डिंग के नाम से जानते हैं। दोस्तों ये जो प्रोसेस है डिगिंग, लोडिंग और होस्टिंग, उसको हम लोग एक पार्टिकुलर वर्ड से ही रिकॉग्नाइज करते हैं, वो है आपका कोवर्डिंग। कोवर्डिंग का मतलब होता है उठाना। दोस्तों जब हम लोग किसी भी चीज़ को मशीन के बकेट में जब फिल कर देते हैं, लोड कर देते हैं, तो नेक्स्ट जो हमारा काम होता है वो उसको डिस्चार्ज करना होता है, यानी कि उस मशीन जो पहले से लोड था उसको हम लोग को डंप करना होता है। तो हम लोग डंप कहाँ करेंगे, तो नियर बाय किसी भी डंपिंग साइट में डंप करेंगे। इसी प्रोसेस को हम लोग कोवर्डिंग प्रोसेस कहते हैं। नेक्स्ट है आपका एक्सकेवेटर और एक्सकेवेटिंग मशीन। दोस्तों ये जो आपका एक्सकेवेटर मशीन है उसको हम लोग थ्री बेसिस पे ही क्लासीफाई करते हैं। सबसे पहला है यूज़ ऑफ मोटिव पावर, यानी कि वो जो मशीन है एक्सकेवेटर मशीन है उसमें कैसा पावर मिल रहा है उसके बेसिस पे हम लोग इसको क्लासीफाई करते हैं। सेकंड है आपका सिस्टम ऑफ ऑपरेशन, वो कैसा ऑपरेट कर रहा है, उसका ऑपरेशन कैसा है, उसके बेसिस पे भी हम लोग इसको क्लासीफाई करते हैं। और लास्ट जो है वो है आपका डिज़ाइन ऑफ एक्सकेवेटर और एक्सकेवेटिंग मशीन, वो जो एक्सकेवेटर मशीन है उसका पार्टिकुलरली डिज़ाइन कैसा है उस पर भी हम लोग इसको क्लासीफाई करते हैं। तो मेनली जो आपका एक्सकेवेटर है उसको हम लोग थ्री बेसिस पे ही क्लासीफाई करते हैं। पहला use of motive power, second system of operation और तीसरा आपका डिज़ाइन ऑफ एक्सकेवेटर और एक्सकेवेटिंग मशीन। जो भी आपका एक्सकेवेटिंग मशीन है उसमें थ्री टाइप्स के मोटिव पावर को हम लोग यूज़ करते हैं। एक होता है आपका हाइड्रोलिक पावर, दूसरा डीजल पावर और तीसरा इलेक्ट्रिक पावर। मोटिव पावर कहने का मतलब है कि उसको पावर कहाँ से मिल रहा है, ताकत उसको कहाँ से मिल रहा है, तो या उसके बेसिस पे हम लोग मोटिव पावर को थ्री टाइप्स में क्लासीफाई करते हैं। एक आपका हाइड्रोलिक, दूसरा इलेक्ट्रिक और तीसरा इलेक्ट डीजल। दोस्तों आज के समय में हम लोग बहुत सारे एक्सकेवेटर मशीन को यूज़ करते हैं। सबसे पहला आता है एक्सकेवेटर मशीन में, वो है आपका पावर सोवेल, जिसे हम लोग शॉर्ट फॉर्म में सोवेल के नाम से जानते हैं। दोस्तों ये जो सोवेल है उसको भी हम लोग फर्दर क्लासीफाई करते हैं डीपर सोवेल में, स्टीपर सोवेल और बैक हो। तो ये जो आपका मैंने आपको बताया है वो आपका एक्सकेवेटर मशीन के ही कैटेगरी में आते हैं। ये जो मशीन है वो आपका एक्सकेवेट करने का काम करता है, इसलिए इसको हम लोग एक्सकेवेटर मशीन कहते हैं। नेक्स्ट आपका जो एक्सकेवेटर मशीन के कैटेगरी में आता है वो है आपका ड्रैग लाइन और तीसरा है आपका बकेट व्हील एक्सकेवेटर। ये जो मैंने आपको बताया power shovel, drag line, bucket wheel excavator, ये तीनों जो मशीन है उसको हम लोग एक्सकेवेटर मशीन कहते हैं। दोस्तों बकेट व्हील एक्सकेवेटर मशीन जो है उसको सिर्फ और सिर्फ आपका इंडिया के एक माइंस जिसका नाम है Neyveli lignite corporation of India, जो कि तमिलनाडु में स्थित है, उसी माइंस में सिर्फ और सिर्फ आपका बकेट व्हील एक्सकेवेटर को यूज़ में लाया जाता है और इंडिया के अदर कोई भी माइंस में इसका यूज़ नहीं लाया जाता है, सिर्फ और सिर्फ इसे Neyveli lignite corporation of India में ही यूज़ लाया जाता है। दोस्तों ये जो आपका बकेट व्हील एक्सकेवेटर है उसको बहुत सारे अदर कंट्री में भी यूज़ किया जाता है, जैसे आपका जर्मनी हो गया, ऑस्ट्रेलिया हो गया, इन सभी कंट्री में बकेट व्हील एक्सकेवेटर का यूज़ किया जाता है। अगर हम लोग आज के समय में बात करें कि सबसे मॉडर्न मशीन कौन सा है जो ओपन कास्ट माइन में यूज़ आता है, वो है आपका सरफेस माइनर। दोस्तों सरफेस माइनर ऐसा मशीन है जिसको कि रन करने के लिए कोई भी ड्रिलिंग और ब्लास्टिंग नहीं करना पड़ता है, ये कम्प्लीटली एलिमिनेट कर देता है ड्रिलिंग और ब्लास्टिंग को। और ये जो आपका सरफेस माइनर है उसको हम लोग कोल सीम को ही नॉर्मली कटिंग डाउन करने के लिए हम लोग यूज़ करते हैं। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं सिलेक्शन ऑफ एक्सकेवेटर या फिर choice of open cast mining machinery. दोस्तों किसी भी मशीन्स को अपने ओपन कास्ट माइंस में यूज़ करने के लिए हम लोग को कुछ फैक्टर्स को देखना पड़ता है और उस फैक्टर को यदि कोई मशीन्स फुलफिल कर रही तभी जाके हम लोग उस मशीन्स को पार्टिकुलरली उस माइंस में यूज़ कर पाते हैं। तो हम लोग यहाँ पे देखेंगे कि कौन-कौन से फैक्टर्स हैं जो कि हम लोग को बताते हैं कि आप कौन से एक्सकेवेटर मशीन को यूज़ कर सकते हैं। सबसे पहला फैक्टर है जो एक्सकेवेटर को चूज़ करने से पहले हम लोग को ध्यान में देना चाहिए, वो है आपका operating cost and maintenance cost. यानी कि किसी भी पार्टिकुलरली एक्सकेवेटर को यूज़ करने से पहले हम लोग को यह ध्यान में देना चाहिए कि उसका ऑपरेटिंग कॉस्ट कितना आ रहा है और उसका मेंटेनेंस कॉस्ट कितना आ रहा है। नेक्स्ट है आपका cost of machine and definitely availability of the capital. दोस्तों उस मशीन का हम लोग को हायर करने में कितना खर्च आ रहा है ये भी तो हम लोग को देखना पड़ेगा। यदि मान लीजिए किसी मशीन का दाम एक करोड़ है और वो हमें लगभग सेवेंटी फाइव लाख ही आउटपुट दे पा रही है, तो वैसे कंडीशन में हम लोग को उस मशीन के द्वारा हम लोग को बेनिफिट नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पे ट्वेंटी फाइव लाख का हम लोग को घाटा हो रहा है। तो हम लोग को यह भी देखना पड़ेगा कि कितना मशीन का कॉस्ट है और कितना वो हमको कैपिटल दे पाती है। ये भी फैक्टर होता है किसी भी एक्सकेवेटर को यूज़ में लाने से पहले हम लोग को देखना चाहिए।
तीसरा नंबर पॉइंट है easy availability of the machine and spare part in the country. दोस्तों, हम लोग बहुत ही ज़्यादा इस समस्या से जूझते हैं कि मान लीजिए हमने किसी मशीन को परचेज़ कर लिया, उस मशीन का यदि पार्ट्स पुर्जा हम लोग को हमारे कंट्री में नहीं अवेलेबल होगा अच्छी तरीक़ा से, तो क्या होगा कि कभी मशीन जब ख़राब हो जाएगा तो उसके पार्ट्स पुर्जा को मंगाते मंगाते हम लोग को डेढ़ दो महीना लग जाएगा, तब तक तो हमारा बहुत ही ज़्यादा लॉस हो जाएगा। ऐसे कंडीशन में भी हम लोग को सबसे पहला ध्यान देना चाहिए कि मशीन का पार्ट्स वो ईज़िली अवेलेबल हो। तो तीसरा नंबर पॉइंट है आपका easy availability of the machine and spare part in the country. Next है आपका use of other motive power such as diesel, electric और हाइड्रोलिक। दोस्तों, किसी भी एक्सकेवेटर को चूज़ करने से पहले हम लोग को यह ध्यान देना चाहिए कि हम लोग को कैसा डिमांड है, या तो हम लोग डीजल ऑपरेटेड मशीन का यूज़ कर सकते हैं या फिर हम लोग इलेक्ट्रिक का यूज़ कर सकते हैं। अब नेक्स्ट जो आता है वो है आपका load bearing capacity of rock on which excavator machine needs to stand और मूव। दोस्तों, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट फैक्टर है किसी भी एक्सकेवेटर मशीन को यूज़ करने से। क्या होता है कि हम लोग को यह ध्यान देना चाहिए कि एक्सकेवेटर मशीन कितना लोड बियरिंग कैपेसिटी है उसका, इसको भी हम लोग को बहुत ही ज़्यादा ध्यान देना चाहिए, तभी जाके हम लोग बहुत ही ज़्यादा आउटपुट दे पाएंगे। नेक्स्ट है आपका फ्लेक्सिबिलिटी। दोस्तों, किसी भी मशीन को यूज़ करने से पहले हम लोग को यह ध्यान देना चाहिए कि वो कितना फ्लेक्सिबल है, यानी कि वो कितना जल्दी किसी भी चीज़ को लोड कर सकता है, अनलोड कर सकता है। यह फैक्टर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है किसी भी एक्सकेवेटर मशीन को ओपन कास्ट माइन में यूज़ करने से। नेक्स्ट पॉइंट है आपका reach of the arm of excavating machine. दोस्तों, हम लोग किसी भी एक्सकेवेटिंग मशीन को यूज़ करने से पहले हम लोग को यह ध्यान देना चाहिए कि उस एक्सकेवेटिंग मशीन वो कितना हाइट तक रीच कर सकती है और कितना बिलो ग्राउंड तक रीच कर सकती है, उसका कितना हॉरिजॉन्टल रीच है, ये सभी चीज़ों को भी हम लोग को देखना पड़ेगा, तभी जाके हम लोग किसी भी माइंस में मशीन को यूज़ कर पाएंगे। लास्ट पॉइंट है आपका डिगेबिलिटी। दोस्तों, किसी भी एक्सकेवेटर को यूज़ करने से पहले हम लोग को ये जांच कर लेना चाहिए कि उसका डिगिंग कैपेसिटी कितना तक है। तो ये सभी जो फैक्टर्स हैं उसको हम लोग को पहले स्टडी कर लेना चाहिए किसी भी एक्सकेवेटर को ओपन कास्ट माइन में यूज़ करने से पहले। यदि हम लोग इन सभी फैक्टर्स को पहले से स्टडी किए हुए रहेंगे तो जब हम लोग एक्सकेवेटर को यूज़ करेंगे ओपन कास्ट माइन में तो उससे हम लोग ज़्यादा आउटपुट ले सकते हैं, उससे ज़्यादा प्रोडक्शन मिलेगा। तो ये सभी थे आपके ओपन कास्ट माइनिंग मशीनरी का इंट्रोडक्शन। तो वीडियो आपको कैसा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। यदि आप चैनल पर पहली बार आएँ तो मेक श्योर चैनल को भी सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye, God bless you all, जय हिंद।